आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, तो आज का हमारा क्वेश्चन है why in a photocell the cathode is a coated with a alkali metal. सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि photocell है क्या। photocell होता ये है कि इसमें क्या होता है, एक प्लेट होती है जिसको नाम देते हैं हम cathode, एक एनोड प्लेट होती है जिसको नाम देते हैं हम एनोड। क्या होता है, जब इस cathode पे इंसिडेंट radiation पड़ती है, यानी कि एक विजिबल radiation सन की लाइट वगैरह पड़ती है, तो क्या होता है इसमें इस सर्किट में करंट फ्लो होना शुरू हो जाता है। ऐसा होता क्यों है? जो cathode जो होता है वो हमारा alkali metal से बना होता है। alkali metal होते कौन से हैं? लिथियम, नाइट्रोजन एंड पोटेशियम, जो हमारा फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट है उसके एलिमेंट होते हैं हाइड्रोजन को छोड़कर। तो इसमें होता क्या है, मेटल में, मेटल में होता क्या है, जो सेंटर होता है उसको हम न्यूक्लियस देते कहते हैं और उसके अराउंड कई सारे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं, इलेक्ट्रॉन डिफरेंट ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं। तो क्या होता है, alkali मेटल में जो लास्ट सेल का इलेक्ट्रॉन होता है, लास्ट सेल का जो इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये इलेक्ट्रॉन इसको छोड़ देता है alkali मेटल को और मूव ऑन कर, मूव कर जाता है। तो इसमें क्या होता है, जो cathode रे होती हैं, वो जब हमारा cathode होता है इस पर इंसिडेंट radiation फॉल करती हैं, तो ये लास्ट सेल का इलेक्ट्रॉन है वो उसको छोड़ के एनोड की तरफ मूव करने लग जाता है। तो ये जो होता है इस प्रोसेस को हम बोलते हैं वर्क फंक्शन, यानी कि इलेक्ट्रॉन को उसके आउटर मोस्ट सेल से हटाता है, तो उसके लिए हम एक एक नाम देते हैं आयोनाइजेशन। और जो मेटल होता है उसके लिए हम नाम देते हैं एक वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन से मतलब है एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं, यानी कि जब तक हम इसको एनर्जी नहीं देंगे लास्ट सेल के इलेक्ट्रॉन, तब तक इसको एलिमेंट को छोड़ के नहीं जाएगा, इस एटम को छोड़ के नहीं जाएगा। तो इस वर्क फंक्शन कहते हैं। तो जो वर्क फंक्शन होता है alkali मेटल का वो सबसे कम होता है। लाइक एज अगर हम बात करें तो ये 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक हम दे सकते हैं। जो हमारे इंसिडेंट radiation होती है, जो विजिबल लाइट होती है, उसकी जो एनर्जी होती है उसको हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, एच म्यू से और एच सी अपॉन लैम्डा से। जो इंसिडेंट वेवलेंथ वो होती है, हमारी एनर्जी होती है, लाइट होती है, उसकी जो वेवलेंथ होती है वो 400 न्यूटन मीटर से 700 न्यूटन मीटर तक होती है, जो कि हमारे इसको फॉलो करती है, इस एनर्जी को फॉलो करती है। यानी कि हमारी जो इंसिडेंट एनर्जी है, इंसिडेंट लाइट है, उसके पास इतनी एनर्जी होती है कि वो ईजीली alkali मेटल के लास्ट सेल के इलेक्ट्रॉन को उसकी जो ऑर्बिट है उससे बाहर निकाल लेती है। इसीलिए हम alkali मेटल को यूज़ करते हैं photocell में cathode पे। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।